नमस्कार दोस्तों, इस video में हम डिस्कस करेंगे कि keraglo ad shampoo का उपयोग किन कंडीशंस में किया जाता है, keraglo ad shampoo को कैसे लगाना चाहिए और keraglo ad shampoo की वजह से क्या साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं। और यह भी डिस्कस करेंगे कि keraglo ad shampoo को लगाते समय क्या क्या सावधानियां रखनी चाहिए। keraglo ad shampoo एक एंटीफंगल दवा है। keraglo ad shampoo का उपयोग सिर की त्वचा में डैंड्रफ को ठीक करने के लिए और डैंड्रफ को होने से रोकने के लिए keraglo ad shampoo का उपयोग किया जाता है। डैंड्रफ की समस्या होने पर सिर की त्वचा से सफेद रंग की सूखी पपड़ी उतरने लगती है और डैंड्रफ की वजह से बाल कमजोर होकर गिरने लगते हैं। इसके अलावा सेबोरिक डर्मेटाइटिस होने पर भी keraglo ad shampoo का उपयोग किया जाता है। सेबोरिक डर्मेटाइटिस डैंड्रफ का ही एक गंभीर रूप है। सेबोरिक डर्मेटाइटिस होने पर त्वचा से सफेद रंग की सूखी पपड़ी बहुत ज्यादा गंभीर रूप से गिरने लगती है। अब हम डिस्कस करेंगे कि keraglo ad shampoo को कैसे लगाना रिकमेंडेड होता है। keraglo ad shampoo को लगाने से पहले आपको अपने बालों और सिर की त्वचा को पानी से अच्छी तरह से भिगो लेना चाहिए। उसके बाद थोड़ी सी मात्रा में keraglo ad shampoo को लेकर सिर की त्वचा में अच्छी तरह से लगाना चाहिए और हल्के हाथ से मसाज करनी चाहिए। और keraglo ad shampoo के झाग बनने के बाद keraglo ad shampoo को 3 मिनट से लेकर 5 मिनट तक सिर में लगाकर छोड़ देना चाहिए और उसके बाद keraglo ad shampoo को पानी से अच्छी तरह से धो लेना चाहिए। डैंड्रफ को ठीक करने के लिए डॉक्टर शुरुआत में पहले 4 सप्ताह तक keraglo ad shampoo को सप्ताह में 2 बार लगाने की सलाह दे सकते हैं और 4 सप्ताह तक लगातार लगाने की सलाह दे सकते हैं। keraglo ad shampoo को बंद करने के बाद डैंड्रफ की समस्या दोबारा हो सकती है, इसलिए डैंड्रफ की समस्या को दोबारा से होने से रोकने के लिए डॉक्टर 4 सप्ताह बाद keraglo ad shampoo को महीने में एक बार लगाने की सलाह दे सकते हैं। keraglo ad shampoo की डोज उम्र व बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है, इसलिए आपको keraglo ad shampoo को आपके डॉक्टर द्वारा बताई गई डोज में ही लगाना चाहिए। दोस्तों, अगर आपको video पसंद आ रहा है तो कृपया video को लाइक करना व चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। साइड इफेक्ट्स की बात करें तो वैसे तो ज्यादातर व्यक्तियों में keraglo ad shampoo की वजह से कोई साइड इफेक्ट्स नहीं होते हैं, लेकिन कुछ परसेंट व्यक्तियों में keraglo ad shampoo की वजह से कुछ साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं, जैसे बालों में सूखापन होना, बालों का पतला होना, बालों की चमक कम होना या बालों का रंग फीका पड़ना, बालों का गिरना, त्वचा में जलन होना, त्वचा में खुजली होना और त्वचा में लालपन होना आदि side effects keraglo AD shampoo की वजह से हो सकते हैं। keraglo AD shampoo की वजह से ये साइड इफेक्ट्स सभी व्यक्तियों में नहीं होते हैं। केवल 2% से भी कम व्यक्तियों में इन साइड इफेक्ट्स को नोटिस किया गया है। यदि किसी व्यक्ति को keraglo AD shampoo को लगाने के बाद सिर में बहुत ज्यादा जलन, खुजली, त्वचा का लाल होना, सिर की त्वचा पर रैशेस होना, मुंह, गले, होठों या त्वचा पर सूजन होती है या ऐसा कोई लक्षण लगातार बना रहता है तो आपको तुरंत ही डॉक्टर से परामर्श लेना चाहिए, क्योंकि ये लक्षण keraglo AD shampoo की वजह से एलर्जिक रिएक्शन होने पर हो सकते हैं और एलर्जिक रिएक्शन होने पर तुरंत मेडिकल ट्रीटमेंट की आवश्यकता होती है। अब हम डिस्कस करेंगे कि keraglo AD shampoo को लगाते समय क्या क्या सावधानियां रखनी चाहिए। यदि आपके सिर में कोई चोट लगी हुई है या आपके सिर में कोई घाव है तो आपको keraglo AD shampoo को नहीं लगाना चाहिए। keraglo AD shampoo को केवल सिर की त्वचा पर ही लगाना रिकमेंडेड है। 12 साल से कम उम्र के बच्चों के लिए keraglo AD shampoo को लगाना रिकमेंडेड नहीं है। keraglo AD shampoo को आंख, नाक और मुंह के किनारों के पास लगाना रिकमेंडेड नहीं होता है। यदि गलती से keraglo AD shampoo आंख, नाक या मुंह में चला जाता है तो आपको keraglo AD shampoo को तुरंत ही पानी से धो लेना चाहिए। बालों में ज्यादा केमिकल से भरपूर हेयर कलर का इस्तेमाल करने की वजह से भी डैंड्रफ की समस्या हो सकती है, इसलिए ज्यादा केमिकल से युक्त हेयर कलर का उपयोग न करें। बालों में बहुत ज्यादा तेल लगाने की वजह से और बालों में बहुत ही कम तेल लगाने की वजह से और बालों की नियमित रूप से सफाई न करने की वजह से सिर में डैंड्रफ होने का जोखिम अधिक हो जाता है, इसलिए आपको बालों की नियमित रूप से सफाई करनी चाहिए। वैसे keraglo AD shampoo pregnant महिलाओं और गर्भ में पल रहे बच्चे को कोई नुकसान नहीं पहुंचाता है और स्तनपान करा रही महिलाओं के लिए भी keraglo AD shampoo को लगाना सुरक्षित है। इसलिए डॉक्टर जरूरत पड़ने पर प्रेग्नेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को keraglo AD shampoo को लगाने की सलाह दे सकता है। अगर किसी व्यक्ति को keraglo AD shampoo या इसके किसी भी इंग्रेडिएंट से एलर्जी है तो ऐसे व्यक्तियों को keraglo AD shampoo को नहीं लगाना चाहिए और ऐसे व्यक्तियों को इसके बारे में डॉक्टर को भी बताना चाहिए। वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका keraglo AD shampoo से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप comment करके पूछ सकते हैं।